Hello दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel SM fantasy में। सो आज मैं आप लोग को Chitwan tiger versus Kathmandu kings 11 के बीच जो मैच खेला जाएगा, इस मैच के बारे में कंप्लीट जानकारी दूंगा। साथ ही साथ आप लोगों को एक बेहतरीन विनिंग Dream11 टीम ही बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं ग्राउंड रिपोर्ट। ये match Tribhuvan international cricket ground में खेला जाएगा, जहां का फर्स्ट इनिंग्स का बैटिंग एवरेज स्कोर एक सौ उनचास रहता है और सेकेंड इनिंग्स का एक सौ सत्ताईस रहता है। दोस्तों मैं आप लोग को बता दूँ, इस पिच पे आप लोगों को फास्ट बॉलर्स को काफ़ी मदद देखने को मिलेगा, इसलिए आप लोग अपने टीम में ज़्यादा से ज़्यादा फास्ट बॉलर को ही ऐड करें। दोस्तों अब बढ़ते हैं आगे और जानते हैं दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन, साथ ही साथ जानेंगे सभी प्लेयर्स के पिछले कुछ सीजन की रिकॉर्ड। लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर दें। दोस्तों अगर आप लोगों को फाइनल टीम चाहिए तो फ्रेंड्स आप लोग हमारे TELEGRAM चैनल के साथ जुड़ जाएँ। वहाँ पर आप लोगों को आईपीएल से लेकर टी टेन हो या फिर वुमेन्स हो या फिर इंटरनेशनल हो, कोई भी मैचेस हो, सभी मैचेस का आप लोगों को लाइनअप अनाउंस होने के बाद फाइनल टीम प्रोवाइड किया जाता है। तो आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया होगा, वहां से जाकर ज्वाइन कर लेना है हमारे TELEGRAM। अगर फ्रेंड्स वहां का लिंक वर्क ना करे, क्योंकि कई बार वहां का लिंक वर्क नहीं करता, डिस्क्रिप्शन का लिंक वर्क नहीं करता है, तो आपको क्या करना है, सिंपल TELEGRAM पर जाकर सर्च करना है SM fantasy zero three और आपको वहाँ पर भी हमारा चैनल दिख जाएगा। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे चितवन टाइगर्स की प्लेइंग इलेवन। यहाँ पे आपको ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे अफगानिस्तान टीम के विकेट कीपर मोहम्मद शहजाद और उनके साथ ओपन करेंगे ईशान पांडे। मोहम्मद शहजाद ने 130 रन बनाए, 130 मैचेस खेले हैं, अड़तीस सौ बयालीस रन बनाए हैं। दोस्तों ईशान पांडे की बात करेंगे, मोहम्मद शहजाद के साथ ओपनिंग करेंगे, जिन्होंने चार मैचेस खेले हैं और 33 रन बनाए हैं। दोस्तों यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आप लोग को बता दूं, मोहम्मद शहजाद का इंटरनेशनल मैच का रिकॉर्ड है, तो आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। भीम की बात करेंगे फ्रेंड, भीम शर्की की बात करेंगे, फर्स्ट डाउन खेलेंगे, 11 मैच में 231 रन बनाए हैं। इसके अलावा आपको सेकंड डाउन दिलीप नाथ खेलते हुए दिख जाएंगे, जिन्होंने पाँच मैचेस में तिरानवे रन बनाए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे फ्रेंड्स आपको राजेश पुलामी खेलते हुए दिखेंगे, जिन्होंने पाँच नंबर पे बैटिंग करते हैं, सात मैचेस खेले हैं, 201 रन बनाए हैं। करीम जन्नत की बात करेंगे, करीम जन्नत अफगानिस्तान टीम के काफ़ी बेहतरीन ऑलराउंडर प्लेयर है, जो कि फ्रेंड्स ओपनिंग भी करते हैं। मैं आप लोग को क्लियर कर दूं कि ये ओपनर ओपनिंग भी करते हैं। अगर कोई भी ओपनर यहाँ से आपको खेलते हुए नहीं दिखा तो आपको सिंपली करना क्या है, करीम जन्नत को चुपचाप से पिक कर लेना है। फ्रेंड्स वैसे भी पिक करना है, बस इन उस कंडीशन में आपको इन्हें कैप्टन दे देना है, ठीक है, क्योंकि फ्रेंड्स ये ओपनिंग भी कर लेते हैं अगर टीम को ज़रूरत हो तो। वैसे तो ये नॉर्मली पीछे ही बैटिंग करते हैं, संतावन मैच में 955 रन बनाए हैं और 60 विकेट्स भी लिए हैं। ये आपको बैटिंग से भी पॉइंट दे सकते हैं और बॉलिंग से तो देंगे ही देंगे। सोमपाल कामी की बात करेंगे फ्रेंड, सोमपाल कामी एक प्रॉपर बॉलर है जो कि थोड़े बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं, जिन्होंने 38 मैचेस में 35 विकेट लिए हैं और 225 रन बनाए हैं।
नेक्स्ट बात करेंगे फ्रेंड्स शक्यूश प्रसन्ना के। शक्यूश प्रसन्ना ने एक मैचेस खेले हैं, जिसमें कि फ्रेंड्स सत्रह रन बनाए हैं और 128 विकेट लिए हैं। ये इनका इंटरनेशनल मैच का रिकॉर्ड है। ये श्रीलंका टीम के काफ़ी बेहतरीन ऑलराउंडर प्लेयर है। नेक्स्ट यहाँ पे फ्रेंड्स आ जा रहा है फ्रेंड्स कमल सिंह एरी, जिन्होंने नौ नंबर पे बैटिंग करते हैं, दो मैचेस में पाँच विकेट लिए हैं। दो मैच ही खेले हैं फ्रेंड्स इस इस सीजन से पहले। इनका एक्सपीरियंस थोड़ा कम है, बट इनका परफॉर्मेंस दो मैच में भी बहुत ही बेहतरीन गया है। शाहब आलम दस नंबर पे बैटिंग करते हैं, तीन मैच में मात्र दो विकेट लिए हैं। इसके अलावा फ्रेंड धकल आपको ग्यारह नंबर पे खेलते हुए दिखेंगे, चार मै, चार मैचेस में इन्होंने पाँच विकेट लिए हैं। अब बढ़ते हैं आगे और जानते हैं फ्रेंड्स काठमांडू किंग्स की प्लेइंग इलेवन और जानेंगे इनके प्लेयर्स की रिकॉर्ड। लेकिन उससे पहले मैं आप लोग को एक बार फिर से रिपीट कर दूं, आप लोगों को हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहाँ पे आप लोग को विनिंग टीम प्रोवाइड किया जाता है हर एक मैच का लाइनअप अनाउंस होने के बाद। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है और फ्रेंड्स आप चाहें तो TELEGRAM पर सर्च करके भी ज्वाइन हो सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे फ्रेंड काठमांडू किंग्स की ओपनर्स की। यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोगों को रहमतुल्लाह गुरबाज आपको ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे, ये भी अफगानिस्तान टीम के विकेट कीपर ओपनर है। और फ्रेंड्स यहाँ पे चितवन टाइगर्स के भी प्लेयर जो भी है वो भी अफगानिस्तान टीम के विकेट कीपर ओपनर है। ठीक है, डिफरेंट बस यही है फ्रेंड्स कि मोहम्मद शहजाद मोहम्मद शहजाद थोड़ा एक्सपीरियंसेबल प्लेयर है, बहुत ज़्यादा मैच खेल चुके हैं बहुत पहले से। और यहाँ पे जो रहमतुल्लाह गुरबाज है ये थोड़े यंगस्टर है और प्लेयर काफ़ी शानदार है, थोड़ा हार्ड हिटिंग बैटिंग कर लेते हैं, जिन्होंने चौदह मैचेस में चार सौ छियालीस रन बनाए हैं। काकुरेल की बात करेंगे फ्रेंड, काकुरेल भी आपको ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे, उन्नीस मैचेस में तीन सौ बासठ रन बनाए हैं। इसके अलावा श्रेष्ठा आपको ओपनिंग फर्स्ट डाउन खेलते हुए दिख जाएंगे, आठ मैच में एक सौ तीस रन बनाए हैं। नेक्स्ट आपको सेकंड डाउन रियाड बुरल खेलते हुए दिखेंगे, जिन्होंने अड़तीस मैच में पच्चीस विकेट लिए हैं और पाँच सौ बहत्तर रन बनाए हैं। फ्रेंड्स आपको थर्ड डाउन खेलते हुए दिख जाएंगे राजू रजल रिजल, जिन्होंने तीन मैच में बत्तीस रन बनाए हैं। वहीं फोर्थ डाउन की बात करेंगे तो सिद्धांत लोहानी, जिन्होंने एक मैच में सत्ताईस रन बनाए हैं। शाहिद अफरीदी की बात करेंगे फ्रेंड, शाहिद अफरीदी पाकिस्तान टीम के काफ़ी बेहतरीन लेजेंड प्लेयर ऑलराउंडर है, जिन्होंने फ्रेंड तीन सौ बत्तीस इंटरनेशनल मैचेस खेले हैं और चार हज़ार चार सौ सैंतालीस रन बनाए हैं, तीन सौ बावन विकेट्स भी लिए हैं। फ्रेंड्स ये बैटिंग काफ़ी हार्ड हिटिंग बैटिंग करते हैं, काफ़ी स्पीड में रन बनाते हैं। बात करेंगे बॉलिंग्स की तो फ्रेंड्स ये बॉलिंग स्पिन बॉलिंग करते हैं, काफ़ी बेहतरीन प्लेयर है। यहाँ पे बात करेंगे फ्रेंड जी झा की, तो इन्होंने एक मैच खेले हैं, अट्ठाईस विकेट लिए हैं इस सीजन से पहले, अट्ठाईस रन बना है इस सीजन से पहले। फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं, इस सीजन से पहले मात्र एक ही मैच खेले हैं जिसमें कि इन्हें बॉलिंग करने का भी मौका नहीं मिला, लेकिन इस सीजन से ये बॉलिंग भी कराते हैं और प्रॉपर चार बॉल चार ओवर बॉलिंग कराते हैं और इन्हें विकेट्स भी मिल रहा है। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है फ्रेंड्स कि आप जी झा को चाहें तो अपनी टीम में ऐड कर सकते हैं। नौ नंबर पे शेर वाला खेलते हुए दिखेंगे, दस मैच में इन्होंने उन्नीस विकेट लिए हैं, आपके लिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। संदीप लामिछाने दस नंबर पे खेलेंगे फ्रेंड्स। संदीप लामिछाने नेपाल टीम के काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आपको इन्हें जरूर पिक करना है, स्पिन बॉलिंग कराते हैं। नेपाल टीम के बॉलिंग सेक्शन से फ्रेंड सबसे बेहतरीन, सबसे एक तरह से सीनियर प्लेयर यही है जो कि आपको बिग बैश लीग भी खेलते हुए दिखेंगे। होबार्ट हरिकेन्स की तरफ से काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस करते हैं। इन्होंने 101 मैच में 138 रन बनाए हैं। जितेंद्र मुखिया ने फ्रेंड 15 मैचेस में 15 विकेट लिए, इस सीजन काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहे हैं। ये तो था कुछ प्लेइंग 11 प्लेयर्स की रिकॉर्ड। आगे बढ़ते जानते हैं क्या रहने वाला आप लोगों के लिए इस मैच में एक परफेक्ट Dream11 विनिंग टीम। दोस्तों टीम की बात करेंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं आप लोग के लिए एक डेमो टीम क्रिएट कर चुका हूं। इस टीम का फ्रेंड्स फाइनल टीम, ये टीम फाइनल तभी होगा जब लाइनअप अनाउंस होने के बाद सभी प्लेयर प्लेइंग 11 में शामिल होंगे। फ्रेंड्स अगर प्लेइंग 11 के बाद आपको फाइनल टीम चाहिए तो हमारे TELEGRAM चैनल के साथ जुड़ना होगा, क्योंकि फ्रेंड फाइनल टीम अभी मैं आप लोग को प्रोवाइड नहीं कर सकता हूँ क्योंकि अभी लाइनअप अनाउंस नहीं हुआ है। फिर फिलहाल फ्रेंड्स इस टीम की प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करेंगे। मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आपको दोनों विकेट कीपर को ड्रॉप करना ही नहीं है, दोनों को आपको पिक कर लेना है। दोनों ही ओपनिंग करेंगे, दोनों ही काफ़ी बेहतरीन विकेट कीपर है, दोनों इंटरनेशनल मैच खेल चुके हैं और दोनों काफ़ी शानदार हार्ड हिटर बैट्समैन है। यहाँ पे फ्रेंड्स आपके लिए खोखरेल भी ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, ये भी आपके लिए काफ़ी मस्ट पिक बन सकते हैं। इसके अलावा और कोई खास ऑप्शन आपके लिए नहीं है। बैटिंग सेक्शन से मैं तीन बैट्समैन को पिक किया हूँ, शार्की जो कि फर्स्ट डाउन खेलेंगे, श्रेष्ठा ये भी आपको अपने टीम से फर्स्ट डाउन खेलते हुए दिख जाएंगे। उसके अलावा फ्रेंड पुलामी को मैंने पिक किया जो कि आपको थर्ड डाउन बैटिंग करते हुए दिखेंगे। रियाड बुरल सेकंड डाउन खेलेंगे फ्रेंड, करीम जन्नत फोर्थ डाउन खेलेंगे, शाहिद अफरीदी फिफ्थ डाउन खेलेंगे, फिफ्थ डाउन फोर्थ डाउन ऐसे खेलेंगे, मतलब फिनिश करते हुए दिख जाएंगे आपको। यहाँ से बात करेंगे शकीज प्रसन्ना के, तो फ्रेंड्स ये और भी ज़्यादा पीछे बैटिंग करते हैं। मैं फिलहाल इन तीनों ऑलराउंडर्स को पिक किया हूँ। इसके अलावा फ्रेंड बॉलिंग सेक्शन में मैं लामिछाने को पिक किया हूँ, मुखिया को पिक किया हूँ और सोमपाल कामी को पिक किया हूँ। और मेरे हिसाब से फ्रेंड बॉलिंग सेक्शन से भी आपको कोई ज़्यादा छेड़खानी नहीं करना चाहिए। स्पेशली आप लोग सम-, संदीप लामिछाने का ये फ्रेंड्स परफॉर्मेंस बिल्कुल मत ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही गजब का प्लेयर है, ठीक है। एक आध मैच में होता है कई बार प्लेयर नहीं चलते हैं, बट फ्रेंड्स आपको संदीप लामिछाने को पिक करना है, इंपॉर्टेंट पिक है आपके लिए। टीम प्रीव्यू की बात करेंगे फ्रेंड, टीम प्रीव्यू से पहले कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करेंगे तो यहाँ पे आपके लिए कैप्टन के लिए दो ही ऑप्शन सबसे सेफ रहने वाले हैं। सॉरी फ्रेंड, दो ऑप्शन सबसे सेफ रहने वाले हैं और दो ऑप्शन आपके लिए काफ़ी बेहतरीन बन सकते हैं। एक रियाड बुरल, एक करीम जन्नत। उसके अलावा फ्रेंड्स आपके लिए मोहम्मद शहजाद और गुरबाज भी आपके लिए यूनिक ऑप्शन बेहतरीन बन सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे रियाड बुरल के साथ कैप्टन जाऊँगा और मोहम्मद शहजाद के साथ वाइस कैप्टन जाऊँगा। फाइनल प्रीव्यू देख सकते हैं, फोर एंड फोर का बैटिंग कॉम्बिनेशन प्लस फ्रेंड्स यहाँ पे फोर एंड टू का बॉलिंग कॉम्बिनेशन। आई होप कि हमारा टीम आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो इस, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching my video.